वेल, हम आप सभी को यहाँ अपनी इस रिपोर्ट में ये ज़रूर बताना चाहेंगे कि टीवी टाउन के most popular show Bigg Boss season thirteen में जैसे himanshi khurana को आसिम रियाज की गर्लफ्रेंड के तौर पर आपने देखा, जिसने हर किसी पर अपना जादू चलाया, वो himanshi khurana फिलहाल कोरोना वायरस के कहर में फंसने के बाद घर में है कैद, जो कि हाल ही में पाँच बजे बाईस मार्च की तारीख को जनता कर्फ्यू को सम्मान देती हुई नजर आए थे, शुक्रिया अदा करते हुए हेल्थ केयर यूनिट का। ऐसे में हिमांशी अपने घर पर जो कैद है उनके बारे में हम आपको यहाँ इस रिपोर्ट में बताना चाहेंगे। इस परेशानी के बावजूद हिमांशी पर एक नई मुसीबत का पहाड़ टूटा। उन्होंने लिखा, कोई मेरे ट्विटर के साथ कुछ कर रहा है, इसे क्या हो जाएगा इतनी insecurity. Thank you so much, फिर भी इतना टाइम दे रहे हो कि ट्विटर हिमांशी बंद हो जाए। हिमांशी ने ऑफिशियल अकाउंट ट्विटर पर ये बात लिखकर परेशानी की और उन्होंने कहा कि बेवजह हेट फैला रहे हो, ये बताओ अब सुकून मिला कि नहीं। यानी कि कोई उनके ट्विटर अकाउंट को छेड़ करने की कोशिश कर रहा था, यानी कि कोई गलत करने की कोशिश कर रहा था, कोई हैक करने की कोशिश कर रहा था। इस तरह की खबरें himanshi khurana को लेकर काफ़ी मशहूर हो। को बताना चाहेंगे हाल ही में उनका एक गाना ट्रेंड पर रहा है। आसिम रियाज और हिमांशी का पहला ऑफिशियल सॉन्ग कल्ला सोना, जो कि आवाज़ था नेहा कक्कड़ का, वो काफ़ी ट्रेंड पर रहा, जिसके बाद हिमांशी अब आने वाले प्रोजेक्ट्स पर फिलहाल काम नहीं कर पा रही हैं, क्योंकि कोरोना वायरस से बचाने के लिए महाराष्ट्र में सख्ती के साथ कर्फ्यू लगाया गया है और इसी वजह से वो घर पर कैद है, जो कि कुछ इस तरह से रिसेंटली नजर आई थी। देखिए video. Next nine news room से तृप्ति की रिपोर्ट।